आज छत्तीसगढ़ बंद के आह्वान का प्रदेश भर में मिलाजुला असर देखा जा रहा है। बेमेतरा जिले के बिरनपुर में बीते दिनों दो पक्षों के बीच हुए विवाद में एक व्यक्ति की मौत की घटना के विरोध में विश्व हिंदू परिषद सहित विभिन्न संगठनों ने आज छत्तीसगढ़ बंद का आह्वान किया था। इसका असर राजधानी रायपुर सहित बिलासपुर, बेमेतरा, गरियाबंद, महासमुंद, धमतरी, दुर्ग आदि शहरों में देखने को मिल रहा है। दुकानें, व्यावसायिक प्रतिष्ठान और बाजार स्वस्फूर्त बंद रहे। सड़कों पर भीड़ भाड़ अपेक्षाकृत कम रही। सुरक्षा के मद्देनजर शहरों में विभिन्न चौक चौराहों पर सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद अरुण साव के नेतृत्व में भाजपा कार्यकर्ताओं ने आज बेमेतरा जिले के साजा में बिरनपुर की घटना के विरोध में प्रदर्शन किया। इस दौरान प्रदर्शनकारियों और पुलिस के बीच झूमा झटकी भी हुई। इस मौके पर श्री साव ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए कहा कि भाजपा कार्यकर्ता पीड़ित परिवार से मिलने के लिए जा रहे थे, लेकिन उन्हें पुलिस ने बीच रास्ते में ही रोक दिया।
सब भुवनेश्वर साहू के परिजनों से मिलने, उनसे मिलकर अपनी संवेदना व्यक्त करने बीरनपुर जाना चाह रहे हैं। प्रशासन ने हमको यहाँ पर रोका है। जिस निर्ममता से, जिस निर्दयता से एक 22 वर्षीय युवक भुवनेश्वर साहू की हत्या की गई है, मॉब लिंचिंग है, बड़ी संख्या में लोगों ने योजना करके भुवनेश्वर साहू को जिस प्रकार से निर्ममता से मारा है, इसकी जितनी निंदा की जाए कम है। और प्रशासन ने केवल अभी 11 लोगों की गिरफ्तारी की है, जबकि बड़ी संख्या में लोगों ने सामूहिक रूप से मिलकर भुवनेश्वर साहू की हत्या की है। ये निर्मम हत्या की है। भुवनेश्वर साहू को जब तक न्याय नहीं मिलेगा, उनके हत्यारों को फांसी की सजा होनी चाहिए। भुवनेश्वर साहू के परिजनों को एक करोड़ रुपए का मुआवजा सरकार को देना चाहिए।
बेमेतरा कलेक्टर पीएस सेल्मा और पुलिस अधीक्षक आई कल्याण एलिसेला ने बिरनपुर में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए छत्तीसगढ़ बंद के आह्वान को देखते हुए साजा रेस्ट हाउस में समाज के प्रतिनिधियों और संगठन प्रमुखों की बैठक ली। कलेक्टर ने बताया कि ग्राम बिरनपुर में शांति, कानून व्यवस्था और सुरक्षा बनाए रखने के लिए धारा 144 लागू की गई है। पुलिस बल भी तैनात किया गया है और बिरनपुर में बैरिकेडिंग की गई है। साथ ही उपद्रवी लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है।